जय हिंद दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों railway group d का अगर आप लोग तैयारी कर रहे हो ना तो आपके लिए बहुत बड़ा खबर है। रेलवे बोर्ड ने ऑफिशियल दोस्तों अपडेट निकाला है, एक नोटिस निकाला है, उसमें दोस्तों बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। बदलाव ये हुआ है ना दोस्तों, आपको क्लियर कट में आपको बता देता हूं, ताम झाम नहीं, डायरेक्ट मुद्दे पे आते हैं। बदलाव ये है ना, अब जैसा कि आपको पता है ना कि railway group d के लिए जो क्वालिफिकेशन होता था ना पहले दोस्तों, मात्र टेंथ पास बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई करते थे, मात्र दसवीं पास वाले अप्लाई करते थे। लेकिन नोटिस के माध्यम से दोस्तों अब यह बता दिया गया है ना, दसवीं के साथ आपके पास ITI होना चाहिए। दो कंडीशन है दोस्तों। नोटिस भी मैं आपको जो ऑफिशियल नोटिस निकला है ना वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। तमाम चीजें विस्तार से बताई गई है नोटिस में, ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। पहले railway group D, railway group D का जो वैकेंसी था ना केवल दसवीं पास पर होता था। अब दोस्तों दो कंडीशन निकाल के बता दिया गया है। या तो पहला कंडीशन है आपके पास दसवीं प्लस ITI हो, सेकंड कंडीशन है टेंथ प्लस दोस्तों आपके पास अप्रेंटिसशिप, ठीक है, या आपके पास दोस्तों अप्रेंटिसशिप हो। दो कंडीशन में ही आप लोग फॉर्म भरोगे। लेवल वन group d जिसको बोलते हैं दोस्तों, उसमें ये स्पष्ट रूप से बता दिया गया है और मैंने भी आपको स्पष्ट रूप से बता दिया। railway group d का वैकेंसी दोस्तों 2024 में जो आने वाला है ना, उसमें दोस्तों आपके पास ITI होगा तभी भर सकते हो, नहीं तो अप्रेंटिसशिप है तभी भर सकते हो। ये कंडीशन आपका हो गया है। ये दोस्तों बात इसलिए मैं बता रहा हूं ना, देखो रेलवे ने इससे पहले साल कब वैकेंसी निकाला था, 2019 में दोस्तों आपका एक वैकेंसी निकाला था। उस टाइम भी दोस्तों टेंथ प्लस ITI Compulsory किया गया था, लेकिन बच्चों ने कोचिंग जो होता है ना, कोचिंग वाले बहुत विरोध कर रहे थे और बच्चों को भड़का रहे थे। उसके कारण दोस्तों ये हुआ ना कि भैया रेलवे ने अपना जो निर्णय है वापस ले लिया। हाँ, उसी टाइम दोस्तों रेलवे ने बताया था कि जो अगली वैकेंसी निकलेगी उसमें आपका ITI Compulsory किया जाएगा। तो उसी पर दोस्तों रेलवे ने नोटिस निकाला है, जो नोटिस में स्पष्ट रूप से बता दिया गया है। अब दोस्तों ध्यान से पहले नोटिस देख लीजिए आप लोग।
देखिए दोस्तों, ये मैं आपको ऑफिशियल आपको नोटिस दिखा रहा हूँ। भारत सरकार, रेल मंत्रालय, रेलवे बोर्ड, ध्यान आकर्षण, ठीक है। रेलवे में लेवल वन की नौकरी के लिए दोस्तों शैक्षणिक योग्यता, लेवल वन यानी दोस्तों जिसको group d बोल, बोला जाता है, ठीक है। अब देखो रेलवे में दोस्तों सिविल इंजीनियरिंग, अब ध्यान समझिएगा दोस्तों, ऐसा मत समझ लीजिएगा भैया ऊपर वाला पोस्ट के लिए। रेलवे में सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और दोस्तों सिग्नल एवं टेलीकॉम विभागों में तथा दोस्तों कैंटरिंग विभाग में पे मैट्रिक्स लेवल वन जिसको group d में जो वैकेंसी आता है, कर्मचारियों की सीधी भर्ती के लिए दोस्तों जो निर्धारित शैक्षणिक योग्यता national council for vocational training द्वारा प्रदत्त नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट सहित दसवीं उत्तीर्ण या दोस्तों ITI सहित दसवीं उत्तीर्ण है। यानी दोस्तों जो लेवल वन का वैकेंसी जिसको जिसको group d का वैकेंसी भी बोलते हैं, उसमें दोस्तों जो डिपार्टमेंट आपको बताया गया है ना, क्योंकि group d में भी जाओगे ना तो उसमें भी डिपार्टमेंट होता है। कभी सिविल डिपार्टमेंट में आपका लगा है, इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में लगा है, मैकेनिकल में लगा है, इलेक्ट्रॉनिक्स में लगा है। अब जैसे group d में भी इलेक्ट्रॉनिक डिपार्टमेंट में लगता है, सिग्नलिंग में लगता है, टेलीकॉम में लगता है, कैंटरिंग में लगता है। तो group d में भी जो बच्चे जाते हैं तो इसी विभाग में जाते हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो आप आसान भाषा में समझिए group d का जो वैकेंसी है। अब देखिए इसके बारे में सारा कुछ बताया गया है। देखो हालांकि रेलवे ने रेलवे के तकनीकी विभागों ने लेवल वन में कर्मचारियों को सीधी भर्ती के लिए रेलवे बोर्ड द्वारा केंद्रीकृत रोजगार संख्या देखो यहाँ पर स्पष्ट रूप से बताया गया दो दो हज़ार अठारह आर आर सी एक दो हज़ार उन्नीस, जो दोस्तों दो हज़ार अठारह उन्नीस में वैकेंसी निकला था ना group d में, उसके तहत फरवरी दो हज़ार अठारह और मार्च दो हज़ार उन्नीस में प्रकाशित अधिसूचना पदों रिक्तियों के लिए निर्धारित शैक्षणिक योग्यता में छूट देते हुए छूट देते हुए दसवीं पास या दोस्तों national council for vocational training द्वारा प्रदत्त नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट या ITI समकक्ष रखी गई। ठीक है, यानी कहने का मतलब और ये है ना कि दोस्तों आप नीचे आपका पढ़ और बता देता हूं दोस्तों, जनसाधारण को सूचित किया जाता है कि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता में यह छूट केवल एक विशेष व्यवस्था तथा केंद्रीकृत रोजगार संख्या जीरो दो हज़ार जीरो दो दो हज़ार अठारह और आर आर सी एक दो हज़ार उन्नीस के तहत रही भर्तियों के लिए है। यानी जो पिछला वैकेंसी था उसमें दोस्तों उसी टाइम आपका हो गया था, लेकिन विरोध हुआ, विरोध के कारण कि कुछ इलेक्शन था ना, बच्चे विरोध कर रहे थे कि एक अचानक क्यों हमको group d के वैकेंसी में दोस्तों, क्योंकि एक लाख से ज़्यादा वैकेंसी था तो बच्चों ने विरोध किया कि ITI क्यों Compulsory कर रहे हो आप दोस्तों, क्योंकि उसी टाइम बता दिया गया था कि इस बार छूट दिया जा रहा है, अगला बार छूट नहीं मिलेगा। तो वही चीज़ यहाँ पर बताया गया है कि भैया पिछले बार से ही नियम लागू है, लेकिन पिछला बार छूट दिया गया था। आप दोस्तों विरोध कर लो चाहे कुछ भी कर लो भैया, अब कुछ होने वाला नहीं है। और, और भी आपको मैं पढ़ के बताता हूँ, ध्यान से समझिएगा। अब देखो दोस्तों, रेलवे में तकनीकी विभाग यानी इंजीनियरिंग, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और सिग्नल टेलीकॉम विभागों एवं कैटरिंग विभाग में पे मैट्रिक्स लेवल वन यानी group d में भविष्य में होने वाली भविष्य में होने वाली भर्ती हो जिनकी सूचना दोस्तों इतना के बाद जारी होगी, यानी 2019 के बाद जारी होगी। ठीक है, यानी दोस्तों 19 के बाद तो अब आपका लेटेस्ट जो वैकेंसी है ना उन्नीस के बाद तो वैकेंसी निकला नहीं है। अब जो वैकेंसी है दोस्तों या तो तेईस के लास्ट में निकले या चौबीस में निकले, जो कि दोस्तों इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वैकेंसी कम निकलने वाली है। ठीक है, आपको मैं बोर्ड पर आगे बताऊंगा वैकेंसी कब आ सकती है। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता national council for vocational training द्वारा प्रदत्त नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट सहित दसवीं या दोस्तों ITI सहित दसवीं उत्तीर्ण होगी, यानी टेंथ प्लस अप्रेंटिस हो या टेंथ प्लस ITI हो, सभी भावी उम्मीदवार तत्स्वरूप अपना तैयारी रखें, सभी उम्मीदवार अपना तैयारी रखें। इससे अंदाजा लगाइए दोस्तों आप कितना बड़ा बदलाव है आपके लिए। तो बात समझ गए, इस बात को मैंने क्लियर कट आपको बता दिया।
देखिए दोस्तों नोटिस में मैंने आपको क्या बताया, सारा कुछ खत्म हो गया, मतलब क्लियर हो गया। तो आप लोग बात समझ गए ना। तो जो बच्चा ITI किया हुआ है उसके लिए बल्ले बल्ले है, अब कटअप कम जाएगा। कारण क्या है ना, railway group d का वैकेंसी निकलेगा तो, क्योंकि पिछला बार दोस्तों जो वैकेंसी था ना एक लाख दोस्तों ठीक है तीन हजार के आसपास वैकेंसी निकला हुआ था।
वन पॉइंट ज़ीरो थ्री लाख के आसपास वैकेंसी था, इससे भी ज्यादा वैकेंसी था। और अप्लाई करने वालों का अगर संख्या देखो ना, ठीक है, अप्लाई करने वालों की संख्या देखो ना, एक करोड़ दोस्तों पंद्रह लाख बच्चे फॉर्म अप्लाई किए थे, करोड़ों में फॉर्म अप्लाई किए थे। अब ITI अगर कर देता है या अप्रेंटिसशिप कर देता है दोस्तों दोनों, तो अब करोड़ में थोड़ी बच्चा आएगा। अब पाँच से दस लाख बच्चा ही ITI करने वाला बच्चों का कितना संख्या होगा आप ही बताओ एज के अनुसार, क्योंकि इसमें एज का भी सीमा होता है ना। तो फॉर्म भरने वाले का भैया करोड़ में खत्म, अब फॉर्म भरेंगे मात्र दस परसेंट, अब दस लाख के आसपास फॉर्म गिरेगा। अब कंपटीशन का लेवल देखो, रेलवे ने ऐसा क्यों किया, आप सवाल आप लोग पूछोगे ना कि सर रेलवे ने ऐसा आखिर निर्णय क्यों ले लिया। देखो इसलिए लिया है ना कि जो पिछला वैकेंसी था एक लाख तीन हजार, जो हाल ही में जिसका ज्वाइनिंग वगैरह सारा कुछ प्रक्रिया समाप्त धीरे धीरे करके हो रहा है, तो उसमें दोस्तों रेलवे में बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे हैं ना जो दोस्तों ज्वाइनिंग तो कर लेते हैं, लेकिन ट्रैक मैन, गैंग मैन और भी काम कम मिलता है दोस्तों, ऐसा काम टाइप का ना, मतलब एक तरफ से आप लेबर के तरफ का काम मिलता है, तो बहुत सारे कैंडिडेट छोड़ के आ जाते हैं, भैया रिजाइन देके हम काम नहीं करेंगे। तो इसी कारण रेलवे क्या कर रहा है ना कि जो बच्चा ITI या अप्रेंटिस किया है, जिसके पास ऑलरेडी स्किल है, उसको लेगा, ठीक है, क्योंकि बच्चा छोड़ के ना आए। और दोस्तों रेलवे में दुर्घटना, अनस्किल जो वर्कर है ना भैया, टेंथ पास करके चले जाते हैं, ऐसा नहीं है कि सभी लोग, कुछ बच्चे ऐसा होता है ना जिनके पास स्किल नहीं है पास कर गए, ठीक है, एक एग्जाम्पल है। हालांकि railway group d का एग्जाम तो भैया बहुत हार्ड लेवल का होता है, ऐसा मुझे नहीं लगता कि कोई बच्चा जो स्किल ना हो वो एग्जाम निकाल पाए। Railway group D, A L P, N T P C से भी मुझे लगता है कि हार्ड है, ठीक है। तो कुछ बच्चा ऐसा होता है दोस्तों, मान के चलो हो गया नौकरी, तो वो एक तो नौकरी छोड़, छोड़ने का कारण एक है कि भैया दुर्घटना रेलवे में बढ़ रहा है, उसके कारण स्किल वर्कर का और मांग है कि जो ITI करके आया, अप्रेंटिसशिप करके आया, जिसके पास ऑलरेडी स्किल हो, तो उसके कारण ये सब प्रक्रियाएं दोस्तों अपनाई जा रही है। तो ये स्पष्ट रूप से मैंने आपको बता दिया, अभी से दिमाग में खोल लीजिए, खोल कर रख लीजिए। अब ITI tenth plus ITI नहीं तो टेंथ प्लस अप्रेंटिसशिप आपके पास है, आने वाले समय में ये दोस्तों आपका निर्णय लागू हो जाएगा, तभी आप लोग फॉर्म भरोगे, ठीक है। अब इससे हम लोग अंदाजा ये भी लगा सकते हैं ना कि railway group d का वैकेंसी बहुत जल्द आने वाला है, नोटिस आ गया। अब इसका दोस्तों रेलवे के अंदर अंदर चल रहा होगा भैया group d का वैकेंसी देना है, तो आने वाले साल में दोस्तों वैकेंसी मुझे लगता है कि ये देंगे, क्योंकि उन्नीस में वैकेंसी आया था, चार साल हो गया है। इलेक्शन से पहले ये लॉलीपॉप देते हैं, पिछला दो हज़ार उन्नीस में इलेक्शन था, अठारह में नोटिस आया था, और चौबीस में दोस्तों इलेक्शन है, हो सकता है कि इलेक्शन से पहले, क्योंकि अप्रैल तक इलेक्शन जनरली होता है, तो भैया अगला ठंडा तक दे दे, तो ये चक्कर चल रहा है। तो ये मैंने आपको बदल बतला दिया, दिमाग खोल कर रख लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। तो यही आपको अपडेट देना था। चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन दबाइएगा, कोई डाउट हो तो पूछ लीजिएगा। और दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन करिएगा, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। डेली क्विज होता है, किस वीडियो इसका पीडीएफ में डाल दूंगा, और क्विज वगैरह जो ऑफलाइन वैकेंसी होती है सभी का इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पे मिलता है, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में। धन्यवाद।